स्वागत है आप सभी का आज की गणित क्लास में। आज हम पढ़ेंगे कक्षा छठवीं के गणित।
बच्चों जय हिंद। वैसे तो हम भिन्न छठवीं कक्षा के गणित में पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन ये सभी कक्षा के लिए उपयोगी है, छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं। और जो बच्चे अभी नहीं पढ़ रहे हैं उनको लिए भी ये भिन्न बहुत आवश्यक है, क्योंकि दैनिक जीवन में इसका बहुत ज़्यादा उपयोग होता है। और जो पढ़ लिख रहे हैं उनके लिए भी बहुत उपयोगी है, साथ ही साथ प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए भी ये भिन्न बहुत उपयोगी होता है। तो चलिए आज हम भिन्नों का जोड़ना, भिन्नों का घटाना, भिन्नों का भाग और भिन्नों का गुणा सीखने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। कक्षा छठवीं के अध्याय सात शुरू करते हैं। बच्चों शुरू करते हुए आपको बता दें हम कि इससे पहले हम एक वीडियो और बना चुके हैं जिसमें भिन्न क्या है, छोटा भिन्न, बड़ा भिन्न, और इसके साथ साथ हम आपको बता चुके हैं कि अंश क्या होता है, हर क्या होता है और कैसे हम भिन्नों को समझ सकते हैं चित्रों के माध्यम से, आकृतियों के माध्यम से, पेपर कटिंग के माध्यम से। ये हम पूरा आपको विस्तार से बता चुके हैं। यदि आप देखना चाहते हैं, नहीं देखे हैं, तो हम इसका डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भेज देंगे। साथ ही साथ ऊपर में यहाँ पर जो आई बटन आपको दिख रहा होगा वहाँ पर भी आप जाकर लिंक को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करने जा रहे हैं भिन्नों का जोड़ना व घटाना। बच्चों भिन्नों को जोड़ने और घटाने के लिए हम पहले यहाँ पर देख लेते हैं, दो चीज़ें हमारे सामने आती हैं, जब हर समान हो और दूसरा है जब हर असमान हो। अब ये क्या बोला है कि हर समान हो और हर असमान हो। तो देखिए यहाँ पर ये भिन्न है आठ बटे दस, इसमें अंश क्या है, आठ है, ये अंश है, और हर क्या है, दस। तो आठ बटे दस, इसमें अंश आठ है और हर दस है। अब देखिए बच्चों यहीं पर आप अंश छोटा है, हर बड़ा है, तो इसको हम उचित भिन्न कहते हैं। यदि ये अंश ऊपर होता, ये दस ऊपर होता और आठ नीचे होता, तो इसको हम अनुचित भिन्न या विषम भिन्न कहते। हम उचित भिन्न को समभिन्न भी कहते हैं। लेकिन चलिए यहाँ पर देखते हैं कि जब हर समान हो तब हम इसको कैसे जोड़ेंगे भिन्नों को। तो देखिए यहाँ पर एक सवाल दिया हुआ है, ए पाँच बटे छः धन आठ बटे छः। तो देखिए यहाँ पर दोनों का हर छः है, यहाँ पर भी छः है, यहाँ पर भी छः है। पाँच बटे छः धन आठ बटे छः, जब भिन्न का हर समान हो, एक जैसे हर हो, तब जोड़ने में ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। हम क्या करेंगे, इस हर को यहाँ पर एक बार लिखेंगे ऐसा, पाँच और आठ को जोड़ देंगे यहाँ पर, पाँच धन आठ बराबर क्या हो गया, आठ पाँच तेरह बटे छः, ये आपका आंसर है। ठीक है, जब हर समान हो, यानी यहाँ पर देखिए छः, यहाँ पर छः और यहाँ ऊपर को हमको जोड़ना है। कई बच्चे क्या करते हैं, ऊपर को भी जोड़ देंगे और नीचे को भी जोड़ देंगे, छः छः बारह। तो यहाँ पर तेरह बटे बारह उत्तर लिख के आगे कलर उठा के और बोलते हैं हम तो सही सही बना है। बाद में पता चलता है कि उसमें उस सवाल में उसको अंडा मिला है। अब बोलते हैं भाई गुरुजी तो हमको अंडा दे दिए, लेकिन आपको मालूम है अंडा कौन देता है, है ना। तो आपको ये गलती नहीं करना है। जब हर समान हो तब आप हर को एक बार लिखेंगे। यहाँ पर दोनों के हर को तीन अंक, तीन भिन्न हो अलग अलग सबको जोड़ना है तब तीन, तीनों को भी एक ही बार लिखेंगे, समान हर रहेगा तो। और अंशों को जोड़ना है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, सिर्फ अंश जुड़ेगा हर नहीं जुड़ेगा यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर बी सवाल में चार बटे छः धन सात बटे पाँच, तो चार बटे छः में चार अंश है, छः हर है, यहाँ पर सात अंश है, पाँच हर है। दोनों के हर को देखिए, यहाँ पर छः है, यहाँ पर पाँच है, यानी कि हर समान नहीं है। अब ऐसे कंडीशन में हम क्या करेंगे, कुछ बच्चे क्या करेंगे, ऊपर को जोड़ दिए नीचे को जोड़ दिए, या फिर नीचे को छः पाँच को एक साथ जोड़ के तेरह लिख देंगे, छः पाँच ग्यारह और सात चार ग्यारह, ग्यारह बटे ग्यारह लिख देंगे और हो जाएगा काम। तो ऐसा नहीं करना है, यहाँ पर हमको क्या करना है वो एक बार आप ध्यान से देखिए। बच्चों, जब इस प्रकार के सवाल आते हैं जिसमें हर असमान होते हैं तब हम इसको दो प्रकार से हल कर सकते हैं, और भी तरीके हो सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर दो प्रकार पर चर्चा करेंगे। पहला एलसीएम निकालकर, किसका एलसीएम निकालेंगे हम, हर का। हर का लघुत्तम समापवर्त्य निकालेंगे और उसको आगे हल करेंगे। या दूसरा हम क्या करेंगे, तुल्य मतलब सम, समहर बनाकर, समहर बनाकर मतलब हर को हम समान करेंगे दोनों के हर को। तो यहाँ पर चलिए हम पहले तो एलसीएम वाले विधि पर काम करते हैं। छः और पाँच का लघुत्तम समापवर्त्य है वो आएगा छः पंचे तीस। आप अलग से निकाल भी सकते हैं, बता चुके हैं आपको कैसे निकालते हैं। इस प्रकार से हम निकालते हैं छः और पाँच का लघुत्तम, ठीक है। यहाँ पर ऐसे आप निकालेंगे तो ये आ गया छः पंचे तीस। अब क्या करेंगे, इस चार बटे छः के हर से हम इस तीस को भाग देंगे। कितने बार में गया, छः पंचे तीस, पांच बार में गया, याद रखना है आपको, है ना। आप चाहे तो यहाँ पर लिख के रख सकते हैं कहीं पर, ये पांच बार में गया छः पंचे तीस। अब इस पांच को इस चार के साथ गुना करेंगे तो पांच चौक कितना हो गया, बीस। यहाँ पर धन चिन्ह धन लिखेंगे। अब हम इस पांच से इसको भाग देंगे तीस को, इसको भाग देंगे तीस को। तो याद रखिएगा इससे भाग देंगे तो इतने बार जाएगा इसके हर के बराबर, और इससे भाग देंगे तो ये इसके हर के बराबर जाएगा भाग, है ना। क्यों? क्योंकि दोनों को गुना करके तो तीस लाए हैं हम, है ना, इसलिए अलग भी आ सकता है यदि इसका जो यहाँ पर लघुत्तम समापवर्त्य है वो ये दोनों के गुना के बराबर ना कि कहीं दूसरा आए तो अलग भी आ सकता है। लेकिन अभी यहाँ पर जो हम किए हैं उसके अनुसार बता रहे हैं कि छः पंचे तीस कर लिए हैं, छः से भाग दिए तो पाँच बार गया, पाँच को गुना किया चार से तो बीस आया। अब हम क्या करेंगे, पाँच से भाग देंगे, पाँच छः का तीस और छः से गुना करेंगे सात को, सात छः का बयालीस। अब अब हम यहाँ पर अंशों को दोनों को जोड़ सकते हैं, तो ये हो गया बासठ बटे तीस। अब देखिए ऊपर बासठ है नीचे तीस है, तो हम बासठ को दो से काटेंगे। आप नहीं काटेंगे तो भी चलेगा इसको, लेकिन अब कट सकता है तो काट सकते हैं दोनों को, ऊपर को और नीचे को। दो से काटेंगे, दो तिया छः, दो एकम दो, और इसको दो से काटेंगे पंद्रह बार, इकतीस बटे पंद्रह ये हमारा आंसर है। ठीक है, यहाँ तक। तो ये है एलसीएम विधि से हम इसको हल करेंगे। चलिए दूसरा विधि से हल करते हैं। कौन सा विधि? समहर बनाकर। तो समहर बनाने वाले में क्या होगा, देखिए चार बटे छः धन सात बटे पाँच, वही सवाल है हमारा। इसके हम हर को समान कर देंगे। कैसे करेंगे समान? अपने आप नहीं होगा, थोड़ा सा नियम है उसको। चलिए देखते हैं। चार बटे छः को हम ऊपर नीचे गुना करेंगे इसके हर से, ठीक है, पाँच गुना पाँच बटे पाँच कर देंगे। यहाँ पर चार को भी पाँच से गुना करेंगे और छः को भी पाँच से गुना करेंगे। ऐसा करने से चार बटे छः के मान में कोई बदलाव नहीं आता, क्योंकि पाँच बटे पाँच का मतलब एक होता है और किसी भी संख्या को एक से गुना करेंगे तो उसके मान में कोई बदलाव नहीं आता, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। धन के चिन्ह यहाँ पर धन कर दिए। सात बटे पाँच को हम गुना करेंगे छः बटे छः से। छः बटे छः का मतलब भी एक है, सात बटे पाँच को एक से गुना कर रहे हैं मान के चलिए। अब आगे का स्टेप देखिए क्या होगा। चार पंचे बीस, छः पंचे तीस, धन दोनों गुना कर दिए ना। अब हो गए सात छः का बयालीस, पाँच छः का तीस। ठीक है, अब देखिए दोनों का हर बराबर है, बीस बटे तीस और बयालीस बटे तीस, दोनों में हर क्या है, तीस तीस है। तब हम यहाँ पर इसको जोड़ सकते हैं, तीस का तीस हो जाएगा, दोनों का लघुत्तम तीस आएगा। ठीक है, अब समझ में आया आपको क्यों नीचे वाले को एक बार क्यों लेते हैं, दोनों का लघुत्तम लेंगे तो तीस आएगा। हाँ, अब तीस से तीस को भाग दीजिए, कितने बार गए, एक बार, एक को बीस से गुना कीजिए, बीस से कम बीस, धन तीस से तीस को भाग दीजिए, एक बार गया, एक को बयालीस से गुना कीजिए, बयालीस से कम बयालीस। अब इसको आगे हल कर लेंगे यहाँ पर, तो तीस आ गया नीचे और ये हो गए बासठ, वही आया ऊपर बराबर इकतीस बटे क्या आएगा? पंद्रह। तो ये हमारा आंसर दोनों तरीके से विस्तार से इसको हम बना लिए, इसे थोड़ा सा लंबा लग रहा है, लेकिन आप जब बार बार अभ्यास करेंगे तो ये सवाल यहीं पर बन जाएगा, यहीं पर निपटा देंगे आप इसको। और इतना बहुत ज़्यादा अभ्यास हो जाएगा तब देखते ही आपका ये ये जो सवाल है उसका उत्तर आपको पता चल जाएगा। इसलिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, अभ्यास करेंगे तो आप विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में ऐसे सवालों को हल करने में बहुत जल्दी सक्षम होंगे। तो इस प्रकार के सवालों का अभ्यास करते रहिए। तो ये हो गया जोड़ना। अब हम देखेंगे इसी प्रकार से घटाना भी करेंगे। चलिए देखिए, ये सवाल है सी घटाने वाला, आठ बटे सात ऋण पाँच बटे सात, ये करना है आपको। दोनों का हर समान है, इसलिए तकलीफ नहीं है आपको घटाने में। चलिए घटा देते हैं। यहाँ पर हर को हम एक बार लिखेंगे, दोनों का लघुत्तम है, एक बार क्यों लिखेंगे बता चुके हैं आपको, लघुत्तम दोनों का सात आएगा। अब ऊपर जब सात आ ही गया, सब सात सात है, तो फिर ये यहाँ से भाग दो, यहाँ से भाग दो वाला काम हम बार बार नहीं करने वाले हैं। आठ में हम सीधा सीधा पाँच घटा देंगे। यहाँ पर उत्तर कितना आएगा? तीन बटे सात। बहुत आसान है इस प्रकार से समान हर वाले भिन्नों को जोड़ना या घटाना। लेकिन यहाँ पे देखिए नीचे में, यहाँ तो हर समान नहीं है। अब क्या करना पड़ेगा आपको? जी हाँ, आपको लघुत्तम लेना पड़ेगा। लघुत्तम कितना आएगा? छः पंचे तीस आएगा। पाँच से भाग देंगे तीस को, कितने बार गया? ये वाले छः बार गया, छः सत्ते बयालीस, ऋण, ऋण है इसलिए ऋण लगाएंगे। यहाँ पर पाँच से भाग देंगे आप, छः बार जाएगा, नहीं छः से भाग देंगे पाँच बार जाएगा, पाँच चौ बीस, तो ये बीस घटा देंगे बाईस बटे तीस, या आप ग्यारह बटे पंद्रह भी लिख सकते हैं। ग्यारह बटे पंद्रह कैसे लिखेंगे? यहाँ भाग दिए दो, ग्यारह बाईस, दो पंद्रह तीस, तो ये आपका आंसर है। इस प्रकार से आपको घटाने वाले सवाल को बनाना है। ध्यान रखिएगा, जब हर समान ना हो तो आपको क्या करना पड़ेगा? लघुत्तम लेना पड़ेगा या फिर हर को समान करना पड़ेगा, समहर बनाना पड़ेगा, तभी आप अंशों को जोड़ सकते हैं या घटा सकते हैं। बिना हर को समान किए आप अंश को जोड़ेंगे घटाएंगे तो आपको उत्तर गलत आएगा और आप वहाँ पर कम नंबर पा सकते हैं। इसलिए आप ध्यान रखिएगा भिन्न के सवालों को हल करते समय, क्योंकि भिन्न जीवन में बहुत जरूरी है दोस्त। चलिए अब देखते हैं भिन्नों का गुणा एवं भाग। तो जोड़ना घटाना हो गया, थोड़ा सा कठिन है जोड़ना घटाना, लेकिन गुणा और भाग बहुत आसान है, इसलिए आप इसको बहुत जल्दी सीखने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा, बस थोड़ा सा आपको कॉन्सेंट्रेट चाहिए यहाँ पर। तो कॉन्सेंट्रेट करेंगे आप तो यहाँ पर देखिए ग्यारह बटे तेरह गुना छः बटे पाँच। अब यहाँ पर सीधा सीधा गुना करना है आपको, अंश का गुना अंश के साथ करना है और हर का गुना हर के साथ करना है, ठीक है। तो इसको एक बार लिख लेते हैं, ग्यारह गुना छः बटे तेरह गुना पाँच, ग्यारह छः का छियासठ, तेरह पंचे पैंसठ, तो ये हो गया छियासठ, ये हो गया पैंसठ। ये कौन सा भिन्न है पूछेंगे आपको, क्या बताएंगे आप?
छियासठ बटे पैंसठ कैसा भिन्न है, उचित कि अनुचित, सम कि विषम? तो यह है भैया आपका विषम भिन्न है, अनुचित भिन्न है, क्योंकि अंश बड़ा है हर छोटा है। हमको पता है, जैसे देखिए ये एक पहलवान आदमी है और एक छोटा सा बच्चा है। अब देखिए ये पहलवान के कंधे पर ये छोटा बच्चा बैठ जाए तो उचित बात होगी ना, होगी कि नहीं होगी? देखिए ये पहलवान है और इसके ऊपर छोटा बच्चा बैठा है कंधे में, तो उचित बात है। लेकिन यदि यही काम उल्टा कर दिया जाए, ये छोटा बच्चा है, पहलवान यदि इसके ऊपर बैठ जाए तो बेचारा तो बैठ ही जाएगा ना, यह अनुचित बात है। ठीक वैसे यहाँ पर देख लीजिए आप, इस बात को ध्यान रखिएगा, जब ऊपर अंश में बड़ी संख्या हो और हर में छोटी संख्या हो तो इसको हम अनुचित भिन्न कहते हैं या विषम भिन्न कहते हैं। जब अंश में छोटी संख्या हो, हर में बड़ी संख्या हो, इस प्रकार से पाँच बटे आठ की तरह ये देखिए इस प्रकार से कोई संख्या हो, अंश में छोटी संख्या हर में बड़ी संख्या, तब हम इसको उचित भिन्न या समभिन्न कहते हैं। तो एक बार यहाँ पर और बता दिए आपको उचित अनुचित भिन्न के बारे में, क्योंकि विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में एक सवाल देके पूछ दिया जाता है कि उचित है या अनुचित है। और एक बात साथ में और याद रखिएगा, अनुचित भिन्न से ही मिश्र भिन्न बनता है, क्योंकि जब ऊपर में बड़ी संख्या होगी उसी को भाग देके तो हम क्या बनाएंगे, मिश्र भिन्न बनाते हैं। तो चलिए यहाँ पर अब देखिए अट्ठारह बटे सत्रह गुना पाँच बटे चार, तो अठारह पंचे क्या हो जाएगा, आप यहाँ इस प्रकार से हम क्रिया नहीं करेंगे, यहाँ पर सीधे सीधे गुना करेंगे, उत्तर लिखेंगे सीधे सीधे अठारह पंचे नब्बे, ये हो गया बटे सत्रह चौक अड़सठ। ठीक है, अब इसको सरल करने का हम आपके लिए छोड़ रहे हैं यहीं पर, क्यों? इसको आप दो से भाग देंगे ऊपर नीचे, जो आएगा हो सकता है और कटे तो और काटना है आपको, और वहाँ तक आपको ले जाना है जहाँ तक ऊपर अंश और हर आपस में किसी एक संख्या से ना कटे, अंश और हर एक साथ किसी एक संख्या से ना कटे। अब देखिए यहाँ पर ये सवाल आपके लिए है सी डी ई एफ, लेकिन हल करते समय बच्चों ध्यान रखिएगा, आप सोचेंगे सर तो अपना छोटा छोटा सवाल को हल कर लिए, चार और पाँच से गुना करने वाला, और हमारे लिए ये बड़े बड़े सवाल दे दिए, देखिए बारह सोलह से गुना करना है, इक्कीस बाईस इक्कीस दस, ऐसा नहीं चलने वाला है ना। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, हम एक आपको हल करके बताते हैं, ये भी सरल ही है, आसान है। जैसे देखिए बाईस बटे चौबीस को देखिए गुना बारह बटे सोलह, तो यहाँ पर क्या करना है आपको, जो जो कट रहा है उसको पहले काट दीजिए, यहीं पर आप अपना काम आसान कर लीजिए, आगे बर्डन लेके मत जाइए। बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, ये हो गया दो, ये हो गया एक। अब क्या हो गया आपको सवाल जो है बाईस बटे दो गुना एक बटे सोलह, आप तो बना सकते हैं आराम से, है ना। लेकिन यहाँ पर और, और काट दीजिए एक बार, दो एकम दो, दो ग्यारह बाईस, तो ये आपका सवाल हो गया बराबर ग्यारह बटे एक गुना एक बटे सोलह। ठीक है, अब आराम से आप सवाल को हल कर सकते हैं। यहाँ पर ग्यारह एकम ग्यारह और सोलह एकम सोलह, तो है ना आसान। तो जहाँ पर कटता है आप काट लीजिए और उसके बाद आगे सवाल को हल करिए। गुना, भिन्नों के गुना वाले सवाल में आप ऐसा कर सकते हैं, जोड़ने घटाने वाले में नहीं काटना भैया वहीं पर, नहीं तो आपका नंबर कट जाएगा, हम बता देते हैं पहले से। ठीक है, कौन से वाले सवाल में काटना है आपको? भिन्नों के गुना वाले में। ये ग्यारह है, याद रखिएगा, है ना। हाँ, तो गुना वाले भिन्नों को जब आप गुना करेंगे उस समय आप आपस में ऊपर नीचे के अंकों को काट सकते हैं, यदि कटता है तो, जबरदस्ती भी नहीं काटना है। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इससे भी सरल है भिन्नों का भाग। तो हम इस जो सवाल है उसमें हम पहले जोड़ना सीखे, फिर घटाना, फिर गुना, और धीरे-धीरे हम कठिन से सरल की ओर जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं भिन्नों का भाग। ये देखिए, ये सवाल ए दिया हुआ है आपको बाईस बटे अट्ठारह भागित ग्यारह बटे नौ। इस सवाल को हल करना है, बहुत आसान है। एक बार ध्यान से देख लीजिए एक सवाल को, फिर बाकी सवालों को आपको देखने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, ये मेरा गारंटी है। बाईस बटे अट्ठारह यहाँ लिख लेते हैं एक बार। अब क्या करेंगे, इसको वैसी की वैसी रहने देना है बाईस बटे अट्ठारह को, और नौ बटे ग्यारह बटे नौ को घुमाना है, जैसे ढक, डब्बा के ढक्कन को घुमाते हैं ना पकड़ के आप, वैसे ही। तो कैसे घुमाते हैं, डब्बा के ढक्कन को पकड़ के घुमाते हैं, एक तरफ को पकड़े रहते हैं आप, तो हम बाईस बटे अट्ठारह को पकड़ लेते हैं और ढक्कन की तरह इसको ग्यारह बटे नौ को घुमाते हैं। तो घुमाएंगे तो क्या होगा, नौ ऊपर हो जाएगा और ग्यारह नीचे हो जाएगा। लेकिन उस समय क्या होगा पता है आपको, ये जो भाग का जो चिन्ह है ना, वो भाग ना रह के गुणा हो जाएगा। ठीक है, तो गणित में जादू कर सकते हैं आप इस तरह से घुमा के। इसको घुमाना है दूसरे वाले को, आप इसको भी घुमा सकते हैं, इसको पकड़ेंगे तो इधर वाला घूमेगा, इसको पकड़ेंगे तो इधर वाला घूमेगा। ठीक है, अब ये घूम गया साहब, अब एक भाग का चिन्ह क्या बन गया है, गुना का चिन्ह बन गया है। अब गुना का चिन्ह बन गया तो एक बात और ध्यान रखिएगा आप, हम आपको पहले सवाल में बताया इसके कि आप यदि करता है तो काट लीजिए यहीं पर। क्या क्या कट रहा है देखिए, यहाँ पर ग्यारह से बाईस कट रहा है, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, ये दो बन गया, ये एक बन गया। अब नौ एकम नौ और नौ दूनी अट्ठारह, ये भी बन गया। और यहीं पर देखिए ये आगे आपका सवाल हो जाएगा दो बटे दो गुना एक बटे एक, ये बन गया आपका सवाल। अब यहाँ पर देखिए दो भी कट रहा है, दो एकम दो, दो एकम दो, ये भी एक बन गया, ये भी एक बन गया। अब आपको उत्तर क्या आया, एक गुना एक बटे एक गुना एक। अब टुकुर टुकुर देखिए, एक एकम एक, एक एकम एक बराबर आपको उत्तर आ गया एक। ठीक है, इतना बड़ा सवाल था, उत्तर कितना आ गया? एक। ऐसे ही आपको बी और सी को हल करना है। चलिए देखते हैं कैसे हल करेंगे। ये बी आप, आप हल करेंगे, आपके लिए छोड़ रहे हैं। सी सरल वाला हम बना रहे हैं भैया, है ना। ये आखिरी में सरल है, सबसे लास्ट में सबसे सरल सवाल। तो ये हो गया भैया पाँच बटे छः गुना सात बटे नौ। वैसे को वैसे लिख लिए क्या? ओ हमसे गलती हो गई यहाँ पर, ये हो जाएगा नौ बटे सात। एक बार फिर से लिख लेते हैं यहाँ पर पाँच बटे छः गुना नौ बटे सात। कैसे किए हम? पाँच बटे छः को पकड़ के रखे यहाँ पर और घुमाए किसको? सात बटे नौ को, तो नौ ऊपर चला गया और ये आ गया नीचे। अब यहाँ पर देख कटेगा कुछ, काट लेते हैं, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, तो ये जो हो जाएगा पाँच बटे दो गुना तीन बटे सात हो जाएगा। ठीक है, अब गुना कर देते हैं आपस में, पाँच तिया आपस में मतलब अंश का अंश के साथ और हर का हर के साथ, तो पाँच तिया पंद्रह ये हो गया और सात दूनी चौदह, पंद्रह बटे चौदह भी एक अनुचित भिन्न है। इसको मिश्र भिन्न में बदलने के लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पर बता रहा हूँ आपको मैं, पंद्रह को हम चौदह से भाग देंगे, चौदह एकम चौदह, बचेगा कितना एक। अब क्या करेंगे, ये जो एक आया यहाँ पर भागफल के रूप में, उसको हम सामने लिखेंगे, यहाँ पर खड़ा करेंगे दरवाजे के पास। अब यहाँ पर हम ये इस एक को ऊपर लिखेंगे, जो बचा हुआ शेष है उसको, और जो भाजक है उसको नीचे लिख देंगे चौदह को। तो एक से ही एक बटे चौदह, ये मिश्र भिन्न बन जाता है। ये अनुचित भिन्न है, इसका मिश्र भिन्न। तो ये इसको हम मिश्र भिन्न कहते हैं। मिश्र क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके सामने में देखिए एक पूर्ण इकाई है और एक बटे चौदह क्या है, भिन्न है। तो एक पूर्ण इकाई और भिन्न दोनों मिला हुआ है इसमें, इसलिए हम इसको मिश्र भिन्न कहते हैं। तो मिश्र भिन्न भी समझ में आ गया होगा आपको। मिश्र भिन्न किससे बनता है? अनुचित भिन्न से बनता है। उचित भिन्न से हम मिश्र भिन्न नहीं बना सकते, क्योंकि ऊपर में छोटी संख्या होती है जो नीचे वाली बड़ी संख्या से पूर्ण का एक रूप में भागफल हमको प्राप्त नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर इसमें इस प्रकार के जो भिन्न होता है अनुचित भिन्न, उसमें एक पूर्ण इकाई प्राप्त हो सकता है, इसीलिए हम इसको मिश्र भिन्न के रूप में बदल सकते हैं। तो मिलेंगे और भी बहुत सारे सवालों को लेकर, भिन्न के टॉपिक को लेकर अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, नमस्कार।